जैद खान Лंबी समय से बड़ी परदी से गाइब रही हैं उन्होंने हाल ही मी शोशल मीडिया पर एट्रेक्टिव फोटो शेर की हैं एक्टर नहीं एक फोटो शूट से पिक्टरस शेर की हैं जिसे उन्होंने अपनी ट्रांसफोरमेटिव जर्नी बताया है। जायद ने अपने एक्स ब्रेदरिन लो और एक्टर डिक्तिक रोशन को अपना मेंटर बताते हुए धन्यवाद भी किया है। जायद ने पोस्ट शेयर करते हुए हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में कमबैक करने की बात कही है। उन्होंने अपने पोस्ट के कैप्शन में लिखा इस लुक के लिए काफ़ एक मेहनत करने पड़ी। लेकिन मैंने इस दुरान बहुत कुछ से का मैं आखिरकार एक एक्टर के तोर पर अपनी जर्नी को अगले स्तर पर ले जा रहा हूं। जायद ने आगे लिखा इस ट्रांस्फॉर्मेटिव जर्नी के दुरान मेरे पास थैंक यू बोलने के लिए बहुत सारे लोग हैं। सबसे पहले मेरी मफाइफ मलाइका, मेरे पैरंस संजे खान और जरीन खान, मेरी बहने फारा खान अली और सुजैन खान। जायद ने अपने मेंटर और अपने एक्स ब्रेदर इन लो जितिक रोशन को भी शुक्रिया कहा है। बर्बेरिन फिटनेस ने मेरी बोड़ी को ट्रांस्फॉर्म करने में बहुत हेल्प की। जायद खान बोड स्ट्रोंग फैमिली बेक्गराउंड से बिलोंग करते हैं। उनके पिता संजे खान हैं जिन्होंने कई फिल्मों और कई टिवी शोज चेहनमान स्पॉर्ड ओफ टीपू सुतान को डिरेक्ट किया है। संजे खान ने दस लाग इंतकाम दो फूल एक माली और हकीकत जैसी कई फिल्मों में काम किया है। जायद की बेहन सुजेन खान ने फिल्म एक्टर टितिक रोशन से शादी की थी। जायद खान ने वोलिवुड में डेब्यू दोजा 3 में रिलीज हुई चुरा लिया है तुमने से किया था। जायद को पॉपुलरिटी दोजा 4 में आई फरा खान की फिल्म मैहुना से मिली थी। जिसमें शारु खान, शुशमिता सैन, सुनिल शेटी और अमरता राओ भी जायद ने दस, युवराज, अंचाना अंजानी और ब्लू जैसी कई फिल्मों में एक्टिंग की है लेकिन ये सारी फिल्म में बोक्स ओफिस पर असपल रही।